दोस्तों नमस्कार, ड्रीम ज्यूडिशियरी में आप सभी का स्वागत है। आप सभी को नए वर्ष की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएँ। और इस शुभकामना को मनाने के लिए RJs ने आप लोगों के लिए एक बहुत ही शानदार सरप्राइज दिया है। सिविल जज की वैकेंसी आ चुकी है Rajasthan Judiciary की। लगभग 200 से ज़्यादा पद आप लोगों के सामने हैं और ये इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी पहली बार किसी judiciary में देखी गई है यूपी के बाद, क्योंकि उत्तर प्रदेश में तो ऐसे पद देखे गए हैं कई बार, लेकिन राजस्थान में ऐसे पद आए हैं। ये वैकेंसी तीन साल का बंच है। ये कहने का मेरा उद्देश्य है कि भैया 2022 में, 2023 में, 2024 का एक बंच बना के लगभग 222 पद आप लोगों के सामने हैं। चलिए तो मैं आपको बता देता हूं कि ये सब हम कैसे स्टार्ट करेंगे। क्यों? क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने अभी तैयारी को स्टॉप लगा दिया था और कुछ लोग ऐसे हैं जो तैयारी रेगुलर कर रहे थे, जैसे कि Rajasthan Judiciary की तैयारी जो लोग कर रहे हैं और जो अदर स्टेट के जो बैठे लोग हैं जो वेट कर रहे थे कि Rajasthan Judiciary कब आए हम तैयारी करें, तो उनको भी एक चीज है कि भैया 16 जून को तो एग्जाम ही है, इसका मतलब उनके पास दो महीने हैं, उनके पास सिर्फ और सिर्फ साठ दिन है अपनी तैयारी को मजबूत करने के लिए और अपनी तैयारी में वो मुकाम हासिल करने के लिए जिससे वो सिविल जज बन पाए। तो देखिए हम इसकी डायरेक्ट सिलेबस पे बात करते हैं और आपको बीच-बीच में आपको बताते हैं कि हम इसमें आपका क्या सहयोग कर सकते हैं जिससे आप सिविल जज की ये पद को प्राप्त कर पाए। देखिए Rajasthan Judiciary में जो आपका पद की संख्या है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, 222 रिक्त पद आए हैं। रिक्त पद इसलिए लिखा है क्योंकि ये बहुत साल से नहीं आई थी, इसका मतलब 2022 के पद भी जोड़े गए हैं तेरासी, 2023 के भी जोड़े गए हैं सत्तावन है और 2024 के भी 82 मतलब बयासी पद जोड़े गए हैं। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया आपको ये पूरी आपको इस वाली वेबसाइट पे जब आप जाएंगे उस पे आप क्लिक करेंगे, आप एप्लीकेशन फॉर्म आपका खुल जाएगा, आपको फॉर्म वहां से डालना है। आज के दिनांक से मतलब मंगलवार नौ चार दो हजार चौबीस को दोपहर एक बजे से ये लिंक खोल दी गई है, मतलब आप फॉर्म डाल सकते हैं। अब ये वेट नहीं करना है कि ये कब तक डालना है। वैसे तो इसकी डेट है बुधवार को शाम पांच बजे तक आठ पांच दो हजार चौबीस, मतलब आपके पास पूरा पूरा एक महीना है फॉर्म डालने के लिए, लेकिन इसका वेट आपको नहीं करना है, आपको डायरेक्ट फॉर्म डालना है। कुछ बच्चे अंत तक का वेट करते हैं और फॉर्म नहीं डाल पाते हैं, तो इस चक्कर में बहुत सारा लॉस हो जाता है। तो आपको तो सिर्फ और सिर्फ वैकेंसी आ गई है, आपकी मेहनत, आपकी लगन पर ध्यान देते हुए ये फॉर्म आप डाल दीजिए, आज ही डाल दीजिए, कल डाल दीजिए और ये इस पे काम करना स्टार्ट कर दीजिए। क्लियर बात है? शाम पाँच बजे तक याद रखना है ना ये वाली डेट आपको। और न्याय शुल्क जमा करने की समय सीमा भी आपको फॉर्म डाल देते हैं और डेट भी है उसकी, है ना। तो ये भी याद रखना कि भैया अगर कोई बोले कि पेमेंट तो हो ही नहीं रही है, तो आपकी पेमेंट की एक दिन डेट बढ़ा के भी है कि फॉर्म आप रजिस्टर्ड कर लीजिए। और जिन्होंने भी अगर उसका वहाँ का S S O I D जो बनती है, है ना, अगर उस पर है तो उस पर कुछ छूट भी प्राप्त रहती है, हो सकता फीस आपकी ना भी लगे जो शुल्क वहां पे ले रहे हैं, तो इसका भी ध्यान दीजिएगा एक बार। अब देखो वहां पे जो आपका एग्जाम होता है वो प्रारंभिक, मुख्य और इंटरव्यू। इंटरव्यू तो आपका अलग ही लेवल का है, एक तो आपकी प्रारंभिक परीक्षा होती है और एक आपकी होती है मुख्य परीक्षा, है ना। अब प्रारंभिक परीक्षा की जो संभावित तिथि है वो आप लोगों के सामने है, सोलह जून दो हज़ार चौबीस रविवार को ये एग्जाम संभावित तिथि है। अब ये संभावित तिथि क्या आपको लग रहा है कि वास्तविकता में इसी डेट पे एग्जाम हो जाएगा? तो जी हाँ, बिल्कुल इसकी निन्यानवे परसेंट गारंटी है कि ये हो सकता है, क्योंकि अगर ये नहीं हुआ तो एक जुलाई दो हज़ार चौबीस से तो Law चेंज हो रहा है, इसका मतलब फिर सिविल सिलेबस में चेंजेस देखने मिल सकते हैं, इसलिए इसकी पूरी संभावना है कि ये इसी डेट को ये एग्जाम आपका होगा। थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, तो आप लोग तैयारी को तो बिल्कुल स्टार्ट कर दीजिए और आप तैयारी की बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। तैयारी के लिए ड्रीम ज्यूडिशियरी आपका साथ देगी, हम अपना शेड्यूल आपके साथ जरूर शेयर करेंगे। अब हम जो आपको देना चाह रहे हैं, आपकी तैयारी को मजबूत बनाना चाह रहे हैं, उसके बारे में हम आपको बताएंगे, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि ड्रीम ज्यूडिशियरी आपके सपने को लेके आ रही है जो आपने देखा है। देखिए आगे बढ़ते हैं, पहले समझ लीजिए कि आपको करना क्या है, फिर हम समझाते हैं कि आपको कैसे डील करना है आगे। देखो अब ये आपकी जो है भैया शुल्क, जो कि हर किसी व्यक्ति के बस की बात नहीं होती कि अदर स्टेट में फीस ज़्यादा लगती है, तो देखिए फीस पे ज़्यादा बात करें कि एग्जामिनेशन फीस किसकी है, तो आपकी जनरल की, अन्य पिछड़ा वर्ग की, अति पिछड़ा वर्ग की जो क्रीमी लेयर श्रेणी में आते हैं उनकी बारह सौ पचास है। राजस्थान राज्य के अधीन पिछड़ा वर्ग में जो आते हैं उनकी भैया आपका अति पिछड़ा वर्ग नॉन क्रीमी लेयर श्रेणी, ये याद रखना, वो एक हजार रुपये है। और दिव्यांग राजस्थान के अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति के आवेदक की सात सौ पचास है। इसका मतलब अन्य राज्य क्षेत्र में जो है, जैसे कि एमपी हुआ, यूपी हुआ, इनमें जो है उनकी फीस कितनी है भैया, बारह सौ पचास है। क्लियर बात है। चलो अब ये है आपके रिक्त पद। ये मैं इसलिए बोल रहा था, जब वीडियो हमने स्टार्ट किया था तो ये इसीलिए बता रहा था मैं कि बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, आप इसको हाथ से जाने नहीं दे सकते। यदि आप ये सोच रहे हैं राजस्थान बहुत दूर है, कैसे होगा, दो महीने दिए हैं, तो इसके लिए ड्रीम ज्यूडिशियरी है, आपका सहायता, आपकी सहायता हंड्रेड परसेंट हम करने के लिए ही आए हैं और हंड्रेड परसेंट करेंगे ही। दो चीजें होती हैं किसी भी व्यक्ति के मन में, एक होता है आत्मविश्वास और एक होता है अहंकार।
आत्मविश्वास क्या होता है? आत्मविश्वास हमें बल देता है, अहंकार भी बल देता है, लेकिन आत्मविश्वास अगर किसी व्यक्ति में है तो वो सफलता का रास्ता दिखाता है, लेकिन अगर किसी व्यक्ति में अहंकार है तो वो असफलता का रास्ता दिखाता है। ऐसा नहीं है कि दोनों काम नहीं करते, दिखने में दोनों एक से हैं। आत्मविश्वास जिसको है वो अपने पैरों पे खड़ा होगा, अहंकार जिसको है वो भी अपने पैरों पे खड़ा होगा, लेकिन जब मंजिल की बात आती है ना तो आत्मविश्वास काम आता है, अहंकार काम नहीं आता। इसका मतलब मैं इसलिए बोल रहा हूं कि यदि जिसकी तैयारी है पूरी राजस्थान की, तो ये ये भी ना समझे कि हमारी तो पूरी तैयारी है, हमें क्या करना, हम तो सिर्फ दो तीन घंटे पढ़ेंगे और बस हमारा एग्जाम निकल जाएगा। ये अहंकार आप मत करना, आत्मविश्वास रख सकते हो कि हाँ मेरी तैयारी पूरी है, अब मेरे पास और अच्छा खासा समय मिला है दो महीने का, तो मैं उसको और डेवलप करूंगा अपनी तैयारी को। ये आत्मविश्वास से यदि आप पढ़ाई करोगे तो आप पक्का ये Rajasthan Judiciary निकाल सकते हैं। देखिए अब ये इसलिए बोल रहा हूं कि जनरल की जो आपकी पोस्ट है, ये पोस्ट 83, 57, 82, ये आपके 2022, 23, 24 में और 24 की मिला के ये पूरा बंच है, मतलब लगभग आपका 85 से लेकर 90 के बीच में ये क्या है आपका जनरल की पोस्ट आई है। मतलब अन्य जो जो राज्य क्षेत्र से जो व्यक्ति जो judiciary एस्पिरेंट जो एग्जामिनेशन देंगे उनके लिए तो भैया बहुत ही शानदार ऑप्शन है। और बाकी जो रिजर्व एरिया है जैसे S T, S C, O B C, E W S, M B C है ना, उनके लिए ये सीट है। आप देख लेना एक बार और देख के ही फॉर्म भरना, जिससे आपको पता चले कि हम क्यों, क्योंकि किसी भी फॉर्म को भरने से पहले हमें उसका पूरा डिटेल एनालाइज करना पड़ेगा, उसके सिलेबस का, उसकी फॉर्म एप्लीकेशन का, कि कहीं कोई मिसलीड तो नहीं है, कहीं कोई चेंज तो नहीं हो गया जिस पे हमने ध्यान नहीं दिया, कहीं सुनी सुनाई बातों पे हमने यकीन तो नहीं कर लिया। इसलिए हमें पूरा उसको प्रॉपर स्टडी आपको करनी पड़ेगी। देखो अब विभिन्न वर्गों के संदर्भ में आरक्षण के संबंध में है ना, तो दिव्यांग हेतु आरक्षण पदों के आरक्षण कुल है ना, महिलाओं के संबंध में, आपके हॉरिजेंटल आरक्षण के संबंध में, राजस्थान के अनुसूचित जाति जनजाति के संबंध में, सामान्य वर्ग के पदों के विरुद्ध चयन के संबंध में, राजस्थान के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, क्रीमीलेयर, नॉन क्रीमीलेयर के संबंध में, राजस्थान के बाहर अन्य राज्य क्षेत्र से जो महिला आती विवाह उपरांत उनके संबंध में ये सामान्य वर्ग के अंतर्गत ही आवेदन करना होगा। इसका मतलब अगर किसी महिला का विवाह हुआ है अदर राज्य क्षेत्र से और वो राजस्थान में है और भैया वो सरनेम लिख रही हैं, पति का भी लिख रही हैं, लेकिन अदर क्षेत्र की, तो वो भी अप्लाई अगर करना चाहे तो उन्हें सामान्य वर्ग के अंतर्गत ही क्या किया जाएगा, आवेदन करना होगा, है ना। तो ये वाली चीज आपको पता है, फिर भी एक बार मैंने आपको बता दी कि उस चीज का भी ध्यान रखना, अगर जो महिलाएं हैं जो भी अप्लाई करना चाहती हैं जिनके साथ ये वाली चीज कंडीशन आती है तो वो भी याद रखना। अब इसमें बोला विभिन्न वर्गों के प्रमाण पत्र के संबंध में, ठीक है, विभिन्न वर्गों के प्रमाण पत्र के संबंध में ये आप लोग देख लेना, एक बार रीड जरूर करना हर चीज को कि भैया आपका जो भी चीजें हैं ये नॉट इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आगे बढ़ रहा हूँ, ठीक है। जाति प्रमाण पत्र मान्य नहीं हुआ, कैसा नहीं होगा, ये आप लोग देख लेना, वैध जाति प्रमाण पत्र ही लगेगा। महिलाओं का विवाह विच्छेद अगर हुआ है तो वो वाली चीज भी, ये वाली चीज भी आप लोग याद रखना।
देखो अब यहाँ पे ये बहुत है कि भैया यह है कि प्रत्येक अभ्यर्थी को देवनागरी लिखी में लिखी गई हिंदी भाषा, राजस्थानी बोलियां, सामाजिक रूढ़ी रिवाज गहन ज्ञान होना चाहिए। नोट में देखो अब आप, ठीक है, ये देखिए योग्यता और न्यूनतम शैक्षणिकता के हम बारे में बात करते हैं कि कोई भी अभ्यर्थी सेवा में भर्ती के लिए तब तक पात्र नहीं होगा जब तक कि वह भारत में विधि द्वारा स्थापित अधिनियम, अधिवक्ता अधिनियम 1961 के अधीन मान्य किसी भी विश्वविद्यालय की विधि स्नातक, इसका मतलब एलएलबी तो होनी ही चाहिए, उपाधि होनी चाहिए। ये पहला ऑप्शन है, मतलब आपका एलएलबी होनी चाहिए। दूसरा ये आपको बता दिया कि भैया ये राजस्थानी बोली या हिंदी भाषा, देवनागरी भाषा में प्रत्येक अभ्यर्थी का गहन ज्ञान होना चाहिए। अब नोट में क्या लिखा है, एलएलबी तो होनी चाहिए, लेकिन एक ऑप्शन दिया है Rajasthan Judiciary ने सभी बच्चों के लिए कि अगर जो अंतिम वर्ष में है और अंतिम वर्ष में भी वो व्यक्ति जो अंतिम सेमेस्टर की परीक्षा, ये वाली लाइन भैया समझने लायक है आपको, है ना, और आप लोग समझ लीजिए कि ये अंतिम सेमेस्टर है, मतलब अगर आपका फाइव ईयर का कोर्स है तो उस फाइव ईयर के कोर्स में टेन सेमेस्टर में अगर आप हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आपका थ्री इयर्स का कोर्स है, अगर उसमें सिक्स्थ सेमेस्टर में अगर आप हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। ये Rajasthan Judiciary में एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी रहती है कि मतलब उन बच्चों के लिए जो तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए भी तैयारी को नेक्स्ट लेवल बनाने के लिए हम बैठे। ऐसा नहीं है कि आपका साथ सिर्फ हम अकेला ये दिखा दें, आपका साथ देने के लिए यूट्यूब पे हम प्रॉपर तैयारी से आ रहे हैं। सिर्फ आप एक झलक का वेट कीजिए, आपकी फलक आपका इंतजार करेगी ड्रीम ज्यूडिशियरी के साथ। देखो आप आगे बढ़े, अब नोट देखिए, नोट में आगे क्या लिखा, आवेदक भी आवेदन के लिए पात्र है, पहली चीज तो ये वाली चीज, और परंतु, परंतु ऐसे आवेदक को वांछित शैक्षणिक योग्यता मुख्य लिखित परीक्षा से पूर्व धारित करनी होगी। इसका मतलब प्री देने के लिए एलिजिबल है वो व्यक्ति, कौन, टेंथ सेमेस्टर में है, और टेंथ सेमेस्टर का एग्जाम जैसे ही होगा ना, उसके बाद उसको मेन एग्जामिनेशन के पहले सात दिन के भीतर भीतर उसको एलएलबी की जो आपकी मार्कशीट आ चुकी होगी ना, टेंथ सेमेस्टर की जो फाइनल रिजल्ट जिसको आप बोलते हो ना, वो पेश करना पड़ेगा। क्लियर बात है ना? चलो, तभी आपको योग्य माना जाएगा। शारीरिक योग्यता ये आप लोगों को सभी को पता है, है ना, तो जो ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है भैया, किसी भी क्रिमिनल रिकॉर्ड पे आपका नाम नहीं होना चाहिए, नेशनलिटी आपको बताने की जरूरत नहीं है, भारत का नागरिक होना चाहिए। आयु पे बात कर लेते हैं थोड़ी सी, है ना, आयु आप लोगों को पता है वैसे, लेकिन Rajasthan Judiciary के हिसाब से क्या है ये देखिए कि 21 वर्ष से अधिक जो direct recruitment of candidate of civil जज must have attended age of 21 वर्ष। अब वो 21 वर्ष से अधिक का बोल रहा है, और मस्ट नॉट हैव अटेंडेड मतलब 40 वर्ष बस, मतलब 21 से 40 तक के लोग क्या कर सकते हैं, वो आप अप्लाई कर सकते हैं। वो भी काउंट किसके हिसाब से होगा, इस डेट के हिसाब से, एक एक दो हजार पच्चीस की डेट के हिसाब से वो क्या होगा, काउंट होगा।
मतलब अदर स्टेट के कैंडिडेट। क्लियर बात है। अब ये थोड़ी सी अपर एज लिमिट के बारे में बात करता है कि फाइव ईयर एक्सटेंड वाले केस हैं कि भैया किन किन को एक्सटेंड करके मिल सकती है कि वो अप्लाई कर सकते हैं। इनको फाइव ईयर एक्सटेंड किया गया है जो हमारे शेड्यूल कास्ट हैं, शेड्यूल ट्राइब हैं, अदर बैकवर्ड क्लासेस हैं, मोर बैकवर्ड क्लासेस हैं, इकोनॉमी वीकर सेक्शंस हैं, वुमन कैंडिडेट, इनके लिए फाइव वर्ष एक्सटेंड किया गया है, मतलब फोर्टी फाइव ईयर तक ये क्या कर सकते हैं, एग्जाम के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और ये सिर्फ राजस्थान के लिए। क्लियर बात है। चलो अब यही वाली बात उनने वापस से बोल दी है, अंतिम वर्ष के लिए दो हज़ार इक्कीस सिविल जज विज्ञापन आयु सीमा ये वाली, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कैरेक्टर के बारे में बात करते हैं। कैरेक्टर के बारे में भी कोई ज़्यादा खास चीज़ उनने बोली नहीं है। छह माह के भीतर अधिक पूर्व, ठीक है, छोड़िए। नियुक्ति के लिए निहरताएं, ये आपको पढ़ना है एक बार, है ना, आपको रीड करते हुए निकलना है, ऐसा नहीं है पूरा पढ़ना है ना, मैं छुड़वा रहा हूँ क्योंकि हाँ ये मेन है आपका स्कीम ऑफ सिलेबस, मतलब परीक्षा की स्कीम और पाठ्यक्रम क्या होना चाहिए। पहली चीज तो इसमें सीधा सीधा लिखा है आपका कि सिविल जज shall be conducted two stage, एक होती है प्री की स्टेज और एक होती है मेंस की स्टेज, ठीक है। Pre examination and main examination from the obtain of mark primary examination by the candidate who are the declare qualified for admission for main examination. इसका कहने का मतलब ये है कि प्री का एग्जामिनेशन क्वालिफाइड एग्जामिनेशन है जो डिसाइड करता है कि आप मेंस में बैठ गए, लेकिन आपकी मेरिट बनाने में उसका कोई योगदान नहीं रहेगा। लिखा है ना, main examination will not conduct determine of the final merit, मतलब प्री सिर्फ और सिर्फ आपका क्वालिफाइंग एग्जाम है, मेंस में आपको लाना पड़ेगा पूरा नंबर, प्री के नंबर उसमें प्लस होके आपकी मेरिट डिसाइड नहीं कर सकते, ठीक है। ये वाली चीज आपको याद रखनी है। अब the number of candidate admit fifteen time total number of vacancies category wise, but the said range those candidate who the same percentage mark the last cut off admit the main examination. एक बार इसको ध्यान पे दे देना आप लोग। हाँ, ये वाला जो इस पे बोला गया है कि हम्म, हाँ, ये इसमें बोला गया है कि qualify to main examination of candidate S T S C category and person with the backward disability shall be secure minimum, मतलब उनको फोर्टी परसेंट मार्क्स लाना पड़ेगा, ठीक है, एग्जामिनेशन में। इसमें मेन एग्जामिनेशन में जो कैंडिडेट ऑल अदर कैटेगरी, इसमें वो वाले व्यक्ति भी आ गए तो उनको कितना लाना पड़ेगा, मिनिमम फोर्टी फाइव परसेंट सिक्योर करना पड़ेगा। In the primary examination ठीक है, 40% mark in the primary examination और आपका अदर कैटेगरी है उसमें 45 मिनिमम मार्क्स प्राइमरी एग्जामिनेशन। ठीक है, चलिए तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा, बस मैं पढ़ रहा हूं, इसको रीड कर रहा हूं तो आप लोगों को पूरा ठीक है। अब देखो इसमें प्राइमरी एग्जामिनेशन ऑब्जेक्टिव टाइप में रहेगा, आपका मेंस सब्जेक्टिव वाइज रहेगा, इंटरव्यू आपको पता ही है इंटरव्यू। अब बात करते हैं इस पे कि प्राइमरी एग्जामिनेशन का वेटेज कितना रहेगा और कैसे रहेगा, किस चीज पे रहेगा। तो 70% का जो वेटेज है, जो 70% वेटेज है वो ऑब्जेक्टिव एग्जामिनेशन 70% weightage will be, uh, will be given the subject prescribed in syllabus and law paper first और Law पेपर सेकंड। मतलब Law का वेटेज कितना है इसमें 70% और 30% weightage shall be given the test in Hindi and English language. मतलब Hindi और इंग्लिश लैंग्वेज का भी आपका वेटेज 30% है। इसका मतलब आप हल्के में ले ही नहीं सकते Hindi और इंग्लिश को भी। और अगर आपको ये टेंशन है कि अरे यार इतना बड़ा सिलेबस है, तो इसके लिए ड्रीम judiciary आपका साथ देने के लिए बैठी है ना। तो ये टेंशन तो आप निकाल दीजिए कि ये इतना बड़ा सिलेबस है, 60 दिन का पूरा पूरा बंच आपके सामने हम लेके आएंगे, आपको पढ़ाएंगे, आपका पूरा साथ देंगे, आपका क्रैश कोर्स में हाथ बटाएंगे और सिविल जज भी निकालेंगे। ये वादा है ड्रीम judiciary इंदौर का, है ना। बस आपको हमारा साथ देना पड़ेगा। यदि हम 8 बजे के बाद भी अगर लाइव आएंगे तो आपको जुड़ना पड़ेगा। ये आप हमसे वादा करिए, हम आपसे वादा करेंगे कि हम आपको पढ़ाने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। ठीक है, चलिए, हम्म, 100 मार्क्स का पेपर रहेगा, 2 घंटे टाइमिंग रहेगी, आपका ऑफलाइन मोड पे ये पेपर रहेगा, ओएमआर सीट पे आपको भरना पड़ेगा, कोई चेंजेस देखने नहीं मिले हैं हमें, जैसा पहला था वैसे ही। ठीक है, law same prescribed by law first paper for main examination, मतलब ऐसा कुछ बोला ही नहीं है कि भैया Law जो है वो मेन एग्जामिनेशन में रहेगा, कोई चेंजेस नहीं रहेंगे। प्री और मेंस के सिलेबस में कोई चेंज नहीं है, वो सेम है। क्लियर बात है। चलिए अब ये Hindi है, Hindi मतलब थोता चना बाजे घना, यही है ना मुहावरा कि मतलब अगर मैं बोल रहा हूं और मैं कुछ कर नहीं रहा हूं तो ये मुझ पे भी एप्लीकेबल होगा। अब यही तो है Hindi, ये आपको सीखनी है। आज मैं आपको ये लेक्चर दिखा रहा हूं, अलंकार, अलंकार मतलब सृजित कर रहा हूं, वाक्यों की शोभा बढ़ाने वाले शब्दों को अलंकार कहते हैं। ठीक है, तो ये वाली चीज अगर आपको याद करनी पड़ जाए ना तो फिर क्या है, ये बचपन से पढ़ते आ रहे हैं हम, ये शब्द, संज्ञा, सर्वनाम, व्याकरण, पक्ष, वाक्य रचना, वाक्य शुद्धि, ये आपको बहुत इजी पड़ेगा, बस हम आपका साथ देंगे तब, है ना। ऐसा नहीं अकेले अकेले नहीं पढ़ना है, हम आपको बताएंगे डायरेक्शन, क्योंकि देखो पढ़ना अलग चीज है, पढ़ वो भी रहा है जिसने फाउंडेशन बैच ज्वाइन कर रखा है वहां पे Rajasthan Judiciary में या अदर स्टेट में जो तैयारी चल रही है, लेकिन हम गाइडेंस देंगे कि किस डायरेक्शन में आपको पढ़ाई करनी है, क्या टेस्ट सीरीज आपको लगानी चाहिए जो वहां पे काम में आएगी, क्या नोट्स आपको बनाने चाहिए, शॉर्ट नोट्स, जिससे आप एक्सपर्ट तरीके से रिवीजन कर सकते हो सिर्फ दो दिन में। वो अठारह सब्जेक्ट देखने में जरूर लग रहे हैं, लेकिन जिस दिन एग्जाम होगा ना, आप दो दिन बैठ जाओगे ना, तो वो अठारह सब्जेक्ट बारह सब्जेक्ट आपकी पूरे कवर हो जाएंगे, है ना। तो ये वाली चीज आप बिल्कुल अच्छे से याद रख लेना, है ना। टेंस वही वाले, तो वो भी आपको समझ में आ गया। ये Law पेपर ये आपके सामने पूरा चीज है कि भैया पैंतीस नंबर का हमारा इंटरव्यू है। जो पेपर सेकंड है वो इंग्लिश ऐसे है, वो पचास नंबर का है, दो घंटे का है। वो आपका हिंदी ऐसे है, वो पचास नंबर का है, दो घंटे का है। तो ये तो लैंग्वेज पेपर है, इस पे भी बिल्कुल कमांड रखनी है। हाँ, इसके लिए एक चीज आपको ड्रीम judiciary TEAM क्या कर रही है, आपको डेली प्रैक्टिस कर रही करवाएगी इस चीज पे, क्योंकि ये एक बार की झलक नहीं है, ये एक बार में नहीं आने वाला। ये आप सोच रहे हो ना हिंदी ऐसे हम लिख लेंगे, इंग्लिश ऐसे हम लिख लेंगे, ये इसकी भी प्रैक्टिस करेंगे, इसकी भी हम प्रैक्टिस करवाएंगे आप लोगों को, तभी जाके इसमें भी मजबूती आएगी। चलिए, और Law पेपर फर्स्ट सौ नंबर का तीन घंटे का, Law पेपर सेकंड जो है वो सौ नंबर का तीन घंटे का है, ठीक है। ये सब्जेक्टिव है, ये आप लोगों को समझना पड़ेगा। सिलेबस फॉर मेन, देखो ये आपका Law पेपर पहला है, कोई चेंजेस नहीं है। जो आपका है ये आपका सिविल प्रोसीजर कोड सीपीसी है, सारे सिविल सब्जेक्ट आपको देखने मिल रहे हैं यहाँ पे। और Law पेपर सेकंड में आपके क्रिमिनल वाले हैं, ये वाले देखो सीपीसी भी है, कॉन्स्टिट्यूशन भी है, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट भी है, लिमिटेशन भी है, स्पेसिफिक रिलीफ भी है, इंटरप्रिटेशन भी है, राजस्थान रेंट कंट्रोल। हाँ, इन पे थोड़ी सी, क्योंकि अगर जो अदर judiciary वाले हैं, जो अदर स्टेट वाले हैं, उनको थोड़े से इनको देखना पड़ेगा। हाँ, इसी के साथ ये वाली जो चीज़ है, तो इस वाली चीज़ के लिए तो देखिए ड्रीम judiciary तैयार है और तैयारी करवा भी रही है। ये आपको नहीं पता, जो हमारा वीडियो नहीं देख रहे हैं वो जाइए प्ले प्ले लिस्ट पे जाइए और जजमेंट के पंद्रह लेक्चर हैं भैया, कितने लेक्चर हैं? पंद्रह, और हर सन के हैं, मतलब दो हज़ार चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस और आज इक्कीस का भी था, तो वो भी आप लोग देख लेना, तो आपको JUDGMENT WRITING समझ में आ जाएगी कि कैसा करना है। तो देखो इस चीज का सॉल्यूशन तो आपका हो गया, बचा इस चीज का सॉल्यूशन तो आपसे कल मुलाकात होगी बिल्कुल लाइव और आपको शेड्यूल मिल जाएगा। अब Law पेपर क्रिमिनल का है तो क्रिमिनल प्रोसीजर ये है, एविडेंस है, प्रोटेक्शन जस्टिस, जुवेनाइल जस्टिस हो गया आपका, इंस्ट्रूमेंट हो गया, प्रोटेक्शन हो गया, डोमेस्टिक वायलेंस हो गया, है ना, पॉक्सो हो गया आपका, जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ वुमेन प्रोहिबिशन हो गया, सेक्सुअल ऑफेंस हो गया, sexual harassment women work work place हो गया, जो कि अब इसको आई नई वाली बीएनएस में भी जोड़ दिया, इस वाले को पर्टिकुलर ही कर दिया कि वर्क प्लेस पे अगर कोई करता है सेक्सुअल हरासमेंट तो भैया ये पनिशमेंट बन चुका है और ये एक्ट के साथ जाएगा। अब आपको फिर ओवरलैपिंग देखने मिलेगी। चलिए, और इसमें भी आपका क्या है भैया, framing of charge and judgment writing, उसमें ऑर्डर है, पेपर फर्स्ट में ऑर्डर राइटिंग है, इसमें चार्ज और JUDGMENT WRITING है। तो समझना ये आपका जो एमपी, जिसने एमपी भी दिया है ना, तो एमपी का पैटर्न के हिसाब से आपको एमपी के हिसाब से डील करना है, लेकिन थोड़ा सा उसमें थोड़ा सा आपको ऑर्डर राइटिंग को डील करना है, तो हम उस पर भी बात करेंगे, ऐसा नहीं है। लैंग्वेज के लिए पेपर फर्स्ट है आपका Hindi ऐसे ऐसे राइटिंग Hindi लैंग्वेज में है आपका, इंग्लिश ऐसे ऐसे राइटिंग इंग्लिश लैंग्वेज में है। इंटरव्यू के लिए आपको जो जो कैंडिडेट है, जो जो जब प्री निकल जाए, मेंस निकल जाए, तो एक बार जरूर इसको पढ़ लेना, क्या क्या नीड लगती है, क्या क्या सब लगता है। और देन इसके बाद आपको बस बाकी आप लोग जब भी फॉर्म डालें, जब भी आप लोग फॉर्म डालें तो ये इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन जरूर पढ़ लेना एक बार, क्योंकि कुछ छूट जाए अगर हमसे बताने में तो आप लोग पूरा कर लीजिए, क्योंकि ये आपकी ड्यूटी है कि आपको, क्योंकि फॉर्म आपको डालना है, जज आपको बनना है, सिर्फ हम साथ देंगे, और हम साथ ऐसा देंगे ना कि इस बार आप 222 पद, अगर हमारे पास यदि 2022 भी बच्चे होंगे तो भी पद कितने हैं 222, इसका मतलब सिलेक्शन बहुत ज़्यादा होंगे, तो हमारे ही होंगे पूरे, है ना। तो तैयारी भी हम ही कराएंगे और हमारे बच्चे पूरे होंगे। तो यदि आप तैयार हैं हमसे जुड़ने के लिए तो अभी डाउनलोड करें ड्रीम judiciary ऐप, और अगर हमसे पर्सनली जुड़ना चाहते हैं तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन नंबर में आप क्या कर सकते हैं, हमें फॉलो कर सकते हैं, हमें मैसेज कर सकते हैं। अब देखिए, और जिसको ज़्यादा ही इंक्वायरी चाहिए है या जिसको मुझसे ही बात करनी है तो हमारा ये एक नंबर है, इस पे आप हमें मैसेज कर सकते हैं, हमारी टीम आपको रिप्लाई कर देगी, है ना। जो भी क्वेरी है seven nine eight seven eight two three two six three, एक और बोलिए, ये वाला नंबर है, आप इस पे कॉल कर सकते हो, ठीक है। कॉल अगर नहीं रिसीव करें हम तो मैसेज कर सकते हो, मैसेज अगर रिसीव नहीं करें तो टेलीग्राम पे आप फॉलो कर लेना हमें, तो भी हम आपको जो भी चीज़ डालेंगे आप मैसेज कर सकते हैं। इसका मतलब हम मिलेंगे आपको, सर्वव्यापी हैं हम, सभी जगह, सभी प्लेटफॉर्म पे, इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे, सब जगह दिख जाएंगे। समझ में आई? इसका मतलब आपको जरूरत है आत्मविश्वास की। अहंकार मत करना अपनी पढ़ाई पे कि हमने पढ़ा दिया और आपको अहंकार हो गया। आत्मविश्वास करना, आत्मविश्वास सफलता की पहली सीढ़ी है, ना कि अहंकार। चलिए, तो इसी के साथ मिलते हैं। नमस्कार, शुक्रिया, धन्यवाद, और जुड़े रहिए ड्रीम judiciary इंदौर के साथ।